लाइसेंस वाली बंदूक के साथ salman khan पहुँचे मुंबई एयरपोर्ट, कार भी थी बुलेट प्रूफ। बॉलीवुड अभिनेता salman khan को सोमवार को ही हथियार रखने का लाइसेंस दिया, जिसके बाद अब दबंग खान एक बार फिर अपनी फिल्मों की शूटिंग में जुट गए हैं। दरअसल salman khan को हथियार का लाइसेंस मिलने के बाद मुंबई एयरपोर्ट पर स्पॉट किया गया। अभिनेता अपनी कड़ी सुरक्षा के बीच शूटिंग के लिए रवाना हुए। हालाँकि इस मौके पर कई पेपराजी ने उन्हें कैमरे में कैद करने के लिए घेर लिया। सोशल मीडिया पर salman khan का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें अभिनेता अपने दबंग अंदाज में कार से बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं और फिर वह आगे बढ़कर एयरपोर्ट के अंदर एंट्री लेते हैं। हालाँकि इस दौरान salman khan के आसपास सुरक्षा का एक मजबूत घेरा दिखाई दे रहा है। इस मौके पर salman khan के साथ उनके खास बॉडीगार्ड शेरा भी दिखे। ऑरेंज शर्ट और ब्लैक पैंट में सलमान हमेशा की तरह काफी हैंडसम लग रहे थे। बता दें कि कुछ समय पहले कथित तौर पर लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने अभिनेता को मूसेवाला जैसा हाल करने की धमकी दी थी, जिसके बाद salman khan ने 22 जुलाई को मुंबई पुलिस आयुक्त विवेक फंसालकर से मुलाकात कर आत्मसुरक्षा का हवाला देते हुए हथियार रखने का लाइसेंस मांगा था और सोमवार सुबह अभिनेता को हथियार रखने का लाइसेंस मिल गया। इतना ही नहीं, अभिनेता ने अपनी सुरक्षा व्यवस्था में कई तरह के परिवर्तन भी किए हैं। अभिनेता ने अपनी कार को अपग्रेड किया है। वह अब लैंड क्रूजर से ट्रैवल कर रहे हैं जो बुलेट प्रूफ है। salman khan इन दिनों अपनी फिल्मों की शूटिंग में काफ़ी ज़्यादा बिजी हैं। अभिनेता की दो बड़ी फिल्में रिलीज होने वाली है, जिसमें कभी ईद कभी दिवाली और टाइगर थ्री शामिल है। इन दोनों फिल्मों की शूटिंग समय-समय पर अभिनेता कर रहे हैं। इसके अलावा salman khan पठान में भी कैमियो करेंगे।